गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Ravi Kumar, lecturer computer science, GPC Dungarpur. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे डॉट नेट टेक्नोलॉजी में A S P dot net के बारे में और A S P dot net में स्पेशली वेब कंट्रोल्स के बारे में। वेब मतलब वेबसाइट, क्योंकि A S P dot net में हम वेब एप्लीकेशंस, वेबसाइट्स बनाते हैं। कंट्रोल मतलब जो कंट्रोल करता है, जो एक्टिविटीज़ होती है वेबसाइट पर, उनको कंट्रोल करते हैं। तो आइए देखते हैं A S P dot net में पांच तरह के वेब कंट्रोल्स होते हैं। H T M L controls, H T M L server controls, A S P dot net server controls, A S P dot net Ajax server controls, user control and custom controls. A S P dot net में दो, दोनों साइड में कंट्रोल्स होते हैं, क्लाइंट साइड, साइड पर भी और सर्वर साइड पर भी। तो सर्वर साइड में जो कंट्रोल्स होते हैं उनको कौन-कौन से टाइप में हम डिवाइड करते हैं वो देखेंगे। सर्वर साइड में वैलिडेशन कंट्रोल होता है। वैलिडेशन कंट्रोल क्या करता है कि जो यूजर इनपुट करता है, जो इंफॉर्मेशन, उनको वैलिडेट करता है, ठीक है। और ये कैसे वैलिडेट होती है? ये रन करता है क्लाइंट साइड स्क्रिप्ट। वैलिडेशन को हम ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे मोबाइल नंबर एंटर कर रहा है यूजर, तो मोबाइल नंबर कितना टेन डिजिट का होता है, और टेन भी डिजिट्स होगी, जीरो से लेके नाइन तक। अब उसमें ए बी सी डी अगर उसने एंटर कर दिया तो वो गलत माना जाएगा, दस से ग्यारह डिजिट कर दिए या दस से नौ डिजिट कर दिए तो भी गलत माना जाएगा। ऐसे हम देख सकते हैं जैसे आधार कार्ड का नंबर एंटर करना है तो वो बारह डिजिट का होता है, तो उसमें बारह डिजिट ही होने चाहिए, उससे कम ज़्यादा नहीं होने चाहिए, और उसमें भी सिर्फ डिजिट्स होने चाहिए। तो ये वैलिडेशन कंट्रोल होता है। Data source control, data source control क्या करता है? ये प्रोवाइड करता है data binding to different data sources. अलग-अलग जो डेटा सोर्सेज है उनसे डेटा की बाइंडिंग है उनको कंट्रोल करता है। Data view control, data view control क्या करता है कि हमारे पास लिस्ट्स और टेबल्स होती है और उनको हम क्या करते हैं, बाइंड करते हैं किसी भी डेटा सोर्स से उनको डिस्प्ले कराने के लिए, तो उनको कंट्रोल करता है। पर्सनलाइजेशन कंट्रोल, पर्सनलाइजेशन कंट्रोल में क्या होता है कि ये पेज को किसी यूजर की पर्सनल चॉइस के अकॉर्डिंग है, प्रीफरेंस के अकॉर्डिंग है, कंट्रोल करता है। लॉगिन एंड सिक्योरिटी कंट्रोल, ये यूजर ऑथेंटिकेशन है वो प्रोवाइड करते हैं। जैसे हम लॉगिन करते हैं ना किसी भी वेबसाइट पर, तो वहाँ पर ये लॉगिन और सिक्योरिटी कंट्रोल है वो काम में आते हैं। मास्टर पेजेज, मास्टर पेजेज क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं कंसिस्टेंट लेआउट और interface throughout the application. Master page होता है वो कंट्रोल करता है पूरी जो वेबसाइट है उसका जो इंटरफेस है और उसकी लेआउट है उसको कंट्रोल करता है। नेविगेशन कंट्रोल, ये कंट्रोल करते हैं वेबसाइट के नेविगेशन को, जैसे मेन्यूज है, ट्री व्यूज है कि कौन से मेन्यू पर क्लिक करेंगे फिर उसके सब मेन्यू है, वहाँ से कौन सा पेज ओपन होगा, ट्री व्यू है, तो वेबसाइट का नेविगेशन कैसा होगा, फ्लो कैसा होगा, उसको ये कंट्रोल करेंगे। Rich controls, rich controls special features उनको इम्प्लीमेंट करते हैं, जैसे एड रोटेटर है, फाइल अपलोड है या कैलेंडर कंट्रोल है। अब जो सर्वर कंट्रोल्स है उनको हम अप्लाई करते हैं तो उनका सिंटेक्स कुछ इस तरह से रहता है, less than A S P colon control type I D equal to control I D, run at, हमें ये बताना अगर पड़ेगा कि कहाँ पर रन हो रहा है, run at server, property one value, property two value two. Visual Studio है उसके अंदर फीचर्स होते हैं एरर फ्री कोडिंग प्रोड्यूस करने के लिए, और विजुअल स्टूडियो में हमें जो भी कंट्रोल्स हैं उनको डायरेक्टली ड्रैग एंड ड्रॉप करना होता है डिजाइन व्यू के अंदर। जो इंटेलिसेंस फीचर होता है वो डिस्प्ले करता है ऑटो कंप्लीट और प्रॉपर्टीज। प्रॉपर्टी विंडो जो हमारा विजुअल स्टूडियो में ओपन होता है वहाँ से हम प्रॉपर्टीज सेट कर सकते हैं। अब A S P dot net के सर्वर कंट्रोल्स हैं उनकी प्रॉपर्टीज हम देखेंगे विजुअल स्टूडियो के एस्पेक्ट में। इसमें जो विजुअल एस्पेक्ट है वो डिराइव होता है वेब कंट्रोल क्लास और इनहेरिट करती है सारी प्रॉपर्टीज, इवेंट्स और मेथड्स के उस क्लास के। वेब कंट्रोल क्लास खुद कंट्रोल करती है some other server control that are not visually rendered are derived from system dot web dot U I dot control class. जैसे कि एग्जांपल के लिए प्लेस होल्डर कंट्रोल और XML control.
अब हम पढ़ेंगे server controls के बारे में। Controls are small building blocks of the graphical user interface. जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है उसी का ही एक ब्लॉक होता है ये कंट्रोल्स, उसी का एक हिस्सा होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का ही। अब जो कंट्रोल्स है उसके अंदर हम शामिल कर सकते हैं text boxes, buttons, check boxes, list boxes, labels and numerous other tools. ये जो टूल्स हैं यूजर उनके थ्रू डेटा को एंटर कर सकता है, सेलेक्ट कर सकता है। जैसे एंटर करता है तो टेक्स्ट बॉक्स के थ्रू वो इंफॉर्मेशन एंटर कर सकता है। सिलेक्शन में आता है तो सिलेक्शन के अंदर रेडियो बटन या चेक बॉक्स होता है, कॉम्बो बॉक्स होता है, वहाँ से सेलेक्ट कर सकता है लिस्ट बॉक्स से। और प्रीफ्रेंस है वो इंडिकेट कर सकता है। कंट्रोल्स हैं वो स्ट्रक्चरल जॉब्स के लिए भी यूज में आते हैं, जैसे कि वैलिडेशन है, डेटा एक्सेस है, सिक्योरिटी है, मास्टर पेज क्रिएट करना और data manipulation. A S P dot net के server controls है वो इनहेरिट करते हैं properties, events and methods of web controls. और ये क्लास कौन सी होती है? System dot web dot U I dot control class. अब नीचे टेबल जो दे रखी है उसमें देखेंगे कि कौन सी प्रॉपर्टी होती है और वो क्या काम करती है। जैसे एक्सेस की है, एक्सेस की करती है कि pressing the key with the alt key moves focus to the control. जब हम की को प्रेस करते हैं अल्ट की के साथ में तो जो फोकस है वो मूव होता है कंट्रोल पर। Attributes, attributes collection of arbitrary attributes rendering only that do not correspond properties to the control. Back colour, background colour है। Binding container, the control that contains this controls data binding. Border colour, border colour define करेगा। बॉर्डर स्टाइल, बॉर्डर की स्टाइल को डिफाइन करेगा। Border width, border width, border width है वो कैसी रखनी है। Causes validation, indicate if it cause validation. Child control created, it indicate whether the server controls child control have been created. Controls, collection of all controls contained within the control. Control style, the style of the web server control. CSS class, CSS class. Design mode, ये इंडिकेट करता है whether control is being used in a design surface. Disabled CSS class, Enabled, enable theming, font, font को कंट्रोल करेगा। इवेंट्स है, gets a list of events, handle delegates for the control, fore colour, foreground colour को कंट्रोल करेगा। Has attribute indicate whether the control has attribute set. Height, height बताएगा या तो पिक्सल में या परसेंटेज में। ID, identifier for the control. अब इसके बाद में हम देखते हैं H T M L server controls. अब H T M L server controls होते हैं वो basically standard H T M L control होते हैं, enhance to enable server side. Normally H T M L का run, H T M L run होती है क्लाइंट साइड पर, ब्राउजर पर, और इसके जो कंट्रोल्स होते हैं वो भी ब्राउजर पर रन होते हैं। अब इसको इन्हेंस करके हमने इनेबल किया है कि ये सर्वर साइड पर भी प्रोसेसिंग कर सके। तो H T M L controls जैसे कि हेडर टैग है, एंकर टैग है, इनपुट एलिमेंट्स है, वो सर, सर्वर के द्वारा प्रोसेस नहीं होते हैं, जबकि सर्वर क्या करता है, उनको भेजता है ब्राउजर पर डिस्प्ले करने के लिए। तो हमें इनको सर्वर पर रन कराने के लिए स्पेशली इनको क्या करना पड़ेगा, कन्वर्ट करना पड़ेगा। उनको कन्वर्ट करने के लिए हमने जैसे पहले देखा था उसमें सिंटेक्स में हम एक एट्रीब्यूट यूज करते हैं रन एट और डबल कोट्स में सर्वर और एक आईडी। तो इससे क्या होगा कि ये सर्वर पर रन करेगा। नीचे सिंटेक्स दोबारा देख लेते हैं, इनपुट टाइप टेक्स्ट साइज 40। तो ये क्या होगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा सर्वर कंट्रोल में। जैसे इसके अंदर हम रन एट और आईडी एट्रीब्यूट ऐड करेंगे जैसे, तो यहाँ पर नॉर्मली ये क्या होता है, ये क्लाइंट पर चलने के लिए होता है, ये ब्राउजर पर चलने के लिए होता है। लेकिन इसके अंदर ही जैसे हमने ये ऐड कर दिया रन एट सर्वर और इसकी आईडी ऐड कर दी, तो ये अब सर्वर पर भी रन हो सकता है। अब H T M L server है, कंट्रोल है, उनके क्या लाभ मिलते हैं हमें, एडवांटेज क्या मिलते हैं, क्यों हम H T M L controls को सर्वर पर रन कर रहे हैं। Although A S P dot net server control perform करते हैं अपने जो टास्क है वो बहुत अच्छे तरीके से, H T M L server control useful होते हैं कुछ फॉलोइंग केसेज है उनके अंदर, जैसे कि स्टेटिक टेबल्स और layout purpose, converting H T M L page to run under A S P dot net. तो कुछ स्पेशल पर्पज है जिनके लिए हमें एच टी एम एल जो कंट्रोल्स है उनको सर्वर पर रन कराना होता है। तो स्टेटिक टेबल्स और लेआउट पर्पज है एच टी एम एल page को रन कराना A S P dot net पर। अब नीचे टेबल जो दे रखी है उससे हम समझ सकते हैं कि कंट्रोल का नेम क्या है और उसका H T M L tag क्या है। H T M L head, तो H T M L head control का नेम है और उस वो बनेगा हमारे हेड एलिमेंट से। H T M L input button वो बनेगा हमारे बटन से। इनपुट चेक बॉक्स ये चेक बॉक्स से बन जाएगा। तो जैसे जैसे हमारे जो टैग्स है उनके नाम से हमारे पास ये कंट्रोल्स हम सर्वर पर बना लेंगे। ये आपको विजुअल स्टूडियो में पूरे मिल जाएंगे। H T M L anchor, H T M L button, button element, H T M L form, H T M L table, H T M L generic control. H T M L generic control वो सारे कंट्रोल्स आ गए जो कि लिस्टेड नहीं है। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने देखा कंट्रोल्स क्या होते हैं, सर्वर कंट्रोल्स क्या होते हैं, H T M L server controls क्या होते हैं। Thank you.